drhimanshudwivedi और स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश चुनावी संवाद में। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में चुनाव अब अंतिम प्रक्रिया में है। अंतिम प्रक्रिया के तहत चुनाव प्रचार भी अब थमने को है। कल शाम छह बजे चुनाव प्रचार थम जाएगा दोनों राज्यों का। दोनों ही पार्टियां जो प्रमुख राष्ट्रीय पार्टियां हैं, भारतीय जनता पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय congress ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। हम इस चुनाव प्रचार के दौरान लगातार कोशिश करते रहे हैं उन शख्सियतों से आपको रूबरू कराने की जो इस चुनाव में महती भूमिका में है, जो या तो चुनाव लड़ रहे हैं या चुनाव लड़ा रहे हैं। इसी क्रम में एक महत्वपूर्ण शख्सियत आज हमारे साथ हमारे रायपुर स्थित स्टूडियो में मौजूद है। एक ऐसी शख्सियत जिसको भारतीय राजनीति में शिष्टता, सौम्यता, सरलता, स्पष्टता के लिए जाना जाता है। हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और छत्तीसगढ़ के पंद्रह साल तक लगातार मुख्यमंत्री रहे डॉक्टर रमन सिंह की। डॉक्टर रमन सिंह इस बार भी महती भूमिका में छत्तीसगढ़ चुनाव में सक्रिय रहे हैं। वह स्वयं भी चुनाव लड़ रहे हैं और अपनी पार्टी के लिए भी चुनाव प्रचार कर रहे हैं। स्वयं का तो उनका चुनाव जहां तक मामला है वो पहले चरण के अंतर्गत मतदान हो चुका है। पहले चरण के मतदान के बाद भी वो घर बैठने के स्थान पर गांव-गांव घूम रहे हैं, जशपुर से लेकर जगदलपुर तक लगातार यात्राएं कर रहे हैं। तो आज हम उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि इतनी मेहनत वो क्यों कर रहे हैं और इस मेहनत से क्या पाने की उम्मीद कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
चलिए, धन्यवाद।
और शुरुआत इसी से करते हैं। पंद्रह साल मुख्यमंत्री रह लिए आप, दो हज़ार तीन से दो हज़ार अठारह। अब दो हज़ार तेईस में भी आप वैसे ही पसीना बहाते हुए दिख रहे हैं जैसे दो हज़ार तीन में प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए बहा रहे थे। क्या पाने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं? फिर से मुख्यमंत्री बनना चाह रहे हैं, भाजपा को सत्ता में लाना चाह रहे हैं, या भूपेश बघेल जी से जो आपके विशेष विदाई करना चाह रहे हैं?
देखिए, <clears throat> मेहनत क्यों कर रहे हैं और मेहनत के पीछे कारण क्या है, सवाल ये है कि मैं भारतीय जनता पार्टी का एक सामान्य कार्यकर्ता हूं और मेरी भूमिका दो हज़ार तीन से लेकर दो हज़ार तेईस आते आते अलग-अलग दायित्व में रहा, कभी मुख्यमंत्री के तौर में, कभी केंद्रीय मंत्री के रूप में, कभी विधायक के रूप में, और जहां जैसे भी पार्टी ने मुझे अवसर दिया उस स्थान पे मैंने काम किया। मगर जहां तक संगठन में काम करने का है तो संगठन का दायित्व लगातार डॉक्टर रमन के पास रहा। आज राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की भूमिका में मैं हूँ।
जी।
पार्टी ने जो मान सम्मान दिया डॉक्टर रमन को, एक छोटे से पार्षद से यहाँ तक मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री बनाने की भूमिका रही। तो मैं समझता हूँ कि जब हमको काम करने का अवसर आता है तो हम उन कार्यकर्ताओं के लिए भी काम करते हैं जिन्होंने पार्टी का आधार बनाया है। तो आज मेरी भूमिका उन सभी हमारे प्रत्याशियों को जिताने की है जो इस चुनाव के मैदान में उतर रहे हैं। और दूसरी बात, आ, ये लक्ष्य नहीं है कि मुख्यमंत्री बनना है या कोई और दूसरे पद की पाने की चिंता है। सवाल इस बात का है कि भारतीय जनता पार्टी की छत्तीसगढ़ में सरकार बने और भूपेश बघेल की सम्मान के साथ विदाई करें। ये बड़ा लक्ष्य को लेकर हम काम कर रहे हैं।
भूपेश बघेल की सम्मान के साथ विदाई के इतने अभिलाषी क्यों हैं? अपनी पार्टी की सरकार बने वो तो ठीक है, भूपेश बघेल जी ने ऐसे पांच सालों में क्या कर दिया कि आप चाहते हैं कि उनकी सम्मानजनक विदाई हो जाए?
छत्तीसगढ़ का जितना बड़ा नुकसान एक व्यक्ति ने अकेले किया है, वो उस व्यक्ति का नाम है भूपेश, जिसने छत्तीसगढ़ के वर्क कल्चर को बिगाड़ के रख दिया, छत्तीसगढ़ की सौम्यता को बिगाड़ के रख दिया, छत्तीसगढ़ में डेवलपमेंट के डेफिनेशन को समाप्त कर दिया।
जी। जी।
पंद्रह साल जो विकास का आधार बनाया था उस आधार को तहस नहस करने का प्रयास किया है। और छत्तीसगढ़ एक दिशा में चल रहा था, उस दिशा को आज पाँच साल की पूरी यात्रा होने के बाद छत्तीसगढ़ आज कहाँ पे है, छत्तीसगढ़ के डेवलपमेंट और छत्तीसगढ़ के इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या हालत है। तो मुझे लगता है कि भूपेश जैसे व्यक्ति को जो आज पाँच साल में छत्तीसगढ़ को अपराध गढ़ बना दिया, जुआ, सट्टा, अपराध और जिस प्रकार के मुद्दे भूपेश के साथ चिपके हुए हैं, मुझे लगता है कि इतना बड़ा भ्रष्टाचार करने के बाद, चाहे शराब का हो, चाहे कोयले का हो, चाहे चावल के घोटाले का हो, इसके बाद कोई व्यक्ति सोचे कि इस प्रदेश में मुख्यमंत्री के पद में फिर से बैठेगा तो ये छत्तीसगढ़ की जनता भी नहीं बैठाने वाली है और छत्तीसगढ़ की जनता माफ भी नहीं करने वाली है। आपको डेवलपमेंट के लिए विधायक बनाया है, ना कि आप महादेव ऐप के लिए आप एक भूमिका निभाने के लिए।
आपकी नाराजगी किस बात को लेकर है? भूपेश बघेल के मुख्यमंत्री के तौर पर काम को लेकर या congress पार्टी की सरकार को लेकर? सरकार को ठीक ठाक मान रहे हैं, congress पार्टी को ठीक मान रहे हैं, केवल व्यक्ति को गलत मान रहे हैं, या पूरे के पूरे तंत्र पर ही आपकी नाराजगी है?
सरकार का मुखिया तो भूपेश बघेल है ड्राइविंग सीट में जो बैठा है उसकी भूमिका है, और वो यदि छत्तीसगढ़ को राजनीतिक दृष्टि से यहाँ तक गिरावट आ जाए कि केंद्र के इनके बैठे हुए पदाधिकारियों के लिए, राष्ट्रीय congress के लिए एटीएम की भूमिका में यदि कोई व्यक्ति बैठ जाता है तो अब ये लगता है कि इसको बदलना ही आवश्यक है।
जी।
जब राजा चोर हो जाता है तो उसको बदलना ही जनता का एक आखिरी विकल्प रहता है।
आपकी भाषा 2003 की याद दिला रही है, जब अजीत जोगी की सरकार हुआ करती थी, आप केंद्रीय मंत्री की भूमिका छोड़कर प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में थे, तब भी आप ऐसे गुस्से में और आवेश में दिखाई देते थे। तो जानना यह है कि किससे ज्यादा नाराज हैं? अजीत जोगी की सरकार आपको ज्यादा खराब दिखी या भूपेश जी की सरकार आपको ज्यादा खराब दिखी?
जो योगी की सरकार और उस योगी की सरकार ने ढाई साल, दो साल, तीन साल की यात्रा में जो छत्तीसगढ़ के हालात, भय, आतंक का वातावरण बनाया, भूपेश उससे चार गुना ज़्यादा स्थिति में लाके छत्तीसगढ़ को खड़ा किया है। इतना ज़्यादा शोषण छत्तीसगढ़ का जो भूपेश के समय हुआ, अब तो लोग जोगी से तुलना करते हैं तो ये कहने लगते हैं कि जोगी बेहतर आदमी था।
जब आप इतना ज्यादा आक्षेप लगा रहे हैं तो भाजपा ने पांच साल में क्या किया? भारतीय जनता पार्टी मुख्य विपक्ष की भूमिका में प्रदेश में थी, नौ नौ सांसद लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी के थे, आप लोग रहे और इसके बावजूद भी प्रदेश ऐसा हो गया, ये कैसे हुआ?
देखिए, मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री ने जिस तरीके से स्टेट को जिस दिशा में ले जाने का मुख्यमंत्री के पास अधिकार रहता है, मुख्यमंत्री के पास निर्णय लेने का रहता है, मुख्यमंत्री के पास फंड रहता है, और ये तो अकेला ऐसा व्यक्ति था जो बिना किसी के सुझाव के काम करता रहा। इसने मुख्यमंत्री के हैसियत से छत्तीसगढ़ की जो दिशा तय की, जो ट्रैक में ले गया, वो ही गलत है, मैं मानता हूँ। गलत ट्रैक में छत्तीसगढ़ को ले जाके रख दिया।
नहीं, इनका तो गलत ट्रैक हो गया। भारतीय जनता पार्टी ने इन पांच सालों में विपक्ष के तौर पर क्या भूमिका निभाई, उसको लेकर कितने संतुष्ट और कितने असंतुष्ट? भाई मुख्यमंत्री तो नहीं बदला, पर आपने नेता प्रतिपक्ष तो बदल दिया, आपने प्रदेश अध्यक्ष भी बदल दिया, तो कुल मिला के भाजपा की भूमिका से डॉक्टर रमन सिंह कितने संतुष्ट या असंतुष्ट हैं?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी विपक्ष की हैसियत से, चूँकि हमारी उपस्थिति विधानसभा में थी, हम विधानसभा में पंद्रह विधायक के नाते जितना इस पार्टी को, congress को घेर सकते थे, उससे ज़्यादा हमने पंद्रह के संख्या बल में congress के और congress के सारे मुद्दों पे उसको बेनकाब करने का प्रयास किया। और जितने बड़े विषय को लेकर, वो चाहे गोबर का विषय लेकर हो, चाहे भ्रष्टाचार का विषय को लेकर हो, सरकार की नीतियों के खिलाफ हो, लगातार सड़क से लेकर और विधानसभा तक आंदोलन करने की भूमिका रही। और आक्रामक भूमिका में भारतीय जनता पार्टी सड़क में भी दिखी। नेता प्रतिपक्ष और अध्यक्ष बदल देना एक पार्टी की प्रक्रिया होती है, उसमें कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता, मगर ठीक है, नए लोगों को फिर अवसर दिया गया और हम पूरी ताकत के साथ भारतीय जनता पार्टी ने इस पाँच साल में भूपेश सरकार को घेरने में कहीं कोताही नहीं की।
कोई कोताही आपने नहीं की, राज्य गलत ट्रैक पे चला गया, ये भी डॉक्टर रमन सिंह दावा कर रहे हैं। पर आप राजनीति के बड़े अनुभवी खिलाड़ी हैं, तकरीबन पांच दशक का आपका राजनीतिक जीवन हो रहा है। सर्वे वर्वे जितने भी आ रहे हैं, जब से चुनाव के संदर्भ में अभियान चरम पर आया और जब तक सर्वे आ सकते थे चुनाव आयोग के अंतर्गत, सब में congress की वापसी की ही सूचनाएं आ रही थी। इसके संदर्भ में क्या कहेंगे डॉक्टर साहब?
जब तक आचार संहिता नहीं लगा था, मीडिया का सीधा मुख्यमंत्री के साथ बातचीत और चर्चा चल रही थी।
जी,
आचार संहिता लगने के बाद के सर्वे को उठा के देखिए आप, सरकार के आचार संहिता लगने के बाद और फेज़ वन के इलेक्शन की बात छोड़िए, फेज़ वन के इलेक्शन के पहले की बात देखिए और आज के सर्वे देखिए, फेज़ वन के चुनाव के मतदान होने के बाद पूरा फिजा बदल चुका है, वातावरण पूरी तरह से यू टर्न ले चुका है।
जी। जी।
अब समाज का कोई वर्ग, अधिकारी हो, व्यापारी हो, कर्मचारी हो, मीडिया हो, बाकी हो, नेशनल मीडिया का विषय हो, सट्टा बाजार हो, सबके मन में ये बात आ चुकी है कि 12 और 8 20, जो 20 विधानसभा में चुनाव हुए बस्तर के 12 और 8 राजनांदगांव लोकसभा के 20 में 14 से ऊपर भारतीय जनता पार्टी जीत के आ रही है।
जी। जी।
और ये फेज वन के बाद भूपेश बघेल की बौखलाहट देखिए, घोषणा पे घोषणा, घोषणा पे घोषणा। एक बार उन्होंने अपनी घोषणा पत्र जारी कर दिया, उसके बाद रोज रात को सवेरे उठते हैं और कहीं ना कहीं उनके पास सर्वे का रिपोर्ट आता है और सर्वे को रिपोर्ट देखते हैं, सवेरे कोई नई घोषणा करते हैं। अब तो यही स्थिति हो गई है कि भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ा है और congress नीचे जा रही है। सेकंड फेज आते आते स्पष्ट हो जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी 50 के ऊपर पहुंच रही है।
वो बताइए डॉक्टर साहब, पूर्व मुख्यमंत्री बता रहे हैं कि हम 20 में से 14 सीटें जीत रहे हैं और वर्तमान मुख्यमंत्री बता रहे हैं कि एक तरफा हम जीत रहे हैं। बड़ा अड़चन हो गई है। वर्तमान मुख्यमंत्री की बात माने कि पूर्व मुख्यमंत्री की बात माने?
नहीं, आप मीडिया के लोग हैं, आप तो जनता के साथ सीधे संपर्क रखते हैं और बस्तर और राजनांदगांव से सीधे जुड़े हुए लोग हैं। आ, <clears throat> आम आदमी की चर्चा होती है और जब एक एक विधानसभा का एनालिसिस करते हैं तो बड़ा स्पष्ट हो जाता है कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जनता ने जबरदस्त रुझान दिखाया और भारतीय जनता पार्टी आगे है। अब इसमें कोई शंका किसी को रह नहीं गया है और मैं लग, मुझे लगता है कि फेज वन बहुत अच्छा गया।
अच्छा, आपने भी 20 में से 14 सीटें भाजपा को दी हैं, 6 सीटें ऐसी हैं जो भाजपा को नहीं मिल रही हैं। ये राजनांदगांव लोक विधानसभा क्षेत्र जो है वो 6 में है आपके अनुसार या 14 में है? क्योंकि भूपेश जी बड़े दावे के साथ कह रहे हैं कि रमन सिंह चुनाव हार रहे हैं।
भूपेश बघेल ने पूरी शक्ति लगाई लगातार, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, और खुद वो बोलते थे कि मैं प्रत्याशी हूँ, मैं कैंडिडेट हूँ, मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ।
जी, जी।
डोर टू डोर संपर्क करने का प्रयास किया। मगर हालत यह है कि राजनांदगांव के विधानसभा के चुनाव के मतदान होने के बाद मैं आज यहाँ बैठ के कह सकता हूँ, पिछले तीन चुनाव में जितनी लीड थी डॉक्टर रमन की, सर्वाधिक लीड से इस बार मैं भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी के ना, नाते ये चुनाव जीत रहा हूँ। सर्वाधिक लीड होगी इस बार राजनांदगांव से।
जी तो सर्वाधिक लीड से आप चुनाव जीत रहे हैं। एक बड़ी उलझन है डॉक्टर, ये अमित शाह हैं, आपकी पार्टी के बहुत बड़े नेता हैं, कई लोग तो उन्हें आधुनिक चाणक्य भी कहते हैं। उनको लेकर बड़े असमंजस में हम लोग। जब डॉक्टर रमन सिंह फॉर्म भरते हैं तो उसके लिए अमित शाह आते हैं, अपना चुनाव लड़ने के साथ साथ गांव-गांव डॉक्टर रमन सिंह घूमते नजर आते हैं और अमित शाह बड़ा आदमी बनाने के बाद ओपी चौधरी और विष्णुदेव साय के संदर्भ में बताते हैं। चल क्या रहा है आपकी पार्टी में?
देखिए, अमित शाह की भूमिका केंद्रीय नेतृत्व में गृह मंत्री जी और पूरे चुनाव के इलेक्शन को देख रहे हैं और राष्ट्रीय स्तर के नेता हैं, निकल के आता है या फिर अन्य किसी भी नेता का नाम निकल के आता है, तो उनका दायित्व है कि ऐसे हमारे लीडरशिप को सामने लाने का काम।
जी,
और आज वो जिस स्थिति में है, मैं मुझे बताया ना मैं कि पार्षद से मैं यहाँ तक यात्रा किया, तो हर राजनीतिक क्या हर विधायक बनने के पहले ये कल्पना रहती है कि मेरी यात्रा आगे बढ़े और मैं आगे बड़े दायित्व के साथ काम करूं। तो ये केंद्रीय नेतृत्व के यदि आशीर्वाद मिलता है तो निश्चित रूप से दायित्व मिलेगा उन लोगों को जो जिनका जिनको उन्होंने जिक्र किया है, आ, उनके अंदर क्षमता है।
उनके अंदर क्षमता है, पर पार्टी के अंदर क्षमता है क्या? इस पर थोड़ा विस्तार से आपसे बात करना चाहता हूं। घोषणा पत्र अचानक छत्तीसगढ़ की राजनीति में बड़ा महत्वपूर्ण हो गया। इसके संदर्भ में डॉक्टर रमन सिंह जी की दृष्टि क्या कहती है? 2018 में आपकी सरकार 15 साल बाद नहीं रही। कई लोग इस आकलन के साथ हैं कि congress के टीएस सिंहदेव के नेतृत्व में तैयार किए गए जन घोषणा पत्र ने आपकी विदाई की पटकथा लिखी। इस बार?
इस बार संकल्प पत्र में हम लोगों ने सावधानी बरती।
जी।
पिछले बार जिस मामले को लेकर हमारी चूक हुई थी उसको भी देखा, जनता का ओपिनियन सीधा लिया। सत्ता में रहते पंद्रह साल बीतने के बाद घोषणा पत्र में कुछ कमियां रह गई थी या कुछ हम लोगों ने नहीं कर पाया, पर इस बार एक एक बूथ स्तर तक के कार्यकर्ताओं से सुझाव लिया गया। अलग अलग सेक्टर में लोग गए, हर विधानसभा में गए, समाज के सभी वर्ग में गए और उससे जो आ, लोगों के सुझाव आए और उसको जब हम लोगों ने कैलकुलेट करके देखा तो एक बात समझ में आ गई कि छत्तीसगढ़ में यदि राजनीति पे आगे बढ़ना है तो किसान का सम्मान, मान और किसान के उपज का बेहतर दाम देना पड़ेगा।
जी।
उसमें पिछले बार के चुनाव में हम नहीं दे पाए थे, इसलिए थोड़ा नुकसान भी हमने महसूस किया, काफ़ी नुकसान हुआ। और इस बार आ, हम लोगों ने जो प्रस्ताव केंद्र को भेजा उसमें हमने कहा कि नहीं, यदि छत्तीसगढ़ में राजनीतिक दृष्टि से हमको मजबूती से खड़ा होना है तो किसान को भी सशक्त करने का विषय हम अपने घोषणा पत्र में डाले। और इसलिए हमने इकतीस सौ रुपया की बात को रखी, हमने 21 क्विंटल खरीदी की बात रखी, हमने दो साल का बोनस जो बाकी रह गया था जिसकी वजह से दिक्कत आई थी उसको भी वापस 25 दिसंबर तक देने की बात रखी। तो ये सारे विषय पार्टी विचार करती है, पुनर्विचार करती है, संशोधन करती है और इसमें मैं धन्यवाद दूंगा कि केंद्रीय नेतृत्व सहमत हो गया।
वैसे आप केवल मुख्यमंत्री नहीं रहे पंद्रह साल, आप तेरह साल वित्त मंत्री भी रहे, और ऐसा वित्त मंत्री जो लगातार खजाने पे निगाह रखता था। ये होड़ प्रदेश को कहाँ ले जाएगी? आपने इकतीस सौ की हामी भरी, दो दिन बाद घोषणा पत्र आया हम बत्तीस सौ देंगे, क्या कहेंगे?
ये congress की डूबती नाव है और वो जो चाहे घोषणा कर दे। भारतीय जनता पार्टी ने जो जो भी घोषणा पत्र में जो जो मुद्दे रखे हैं पूरी समीक्षा की है और वित्तीय हालत छत्तीसगढ़ को देखते हुए ही हमने अपने प्रावधान में डाले हैं। छत्तीसगढ़ आर्थिक रूप से मजबूत राज्य है, संसाधन की कमी छत्तीसगढ़ में नहीं है, बेहतर उपयोग करने की क्षमता होनी चाहिए तो छत्तीसगढ़ उसमें एक सामंजस्य बैठा सकता है कि किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, महिलाओं के लिए योजना भी बने और डेवलपमेंट को भी पैरेलल चलाएं। तो ये दोनों काम बाखूबी चल सकता है छत्तीसगढ़ में, ये पूरा पूरी संभावना छत्तीसगढ़ में है। इसलिए मुझे कोई चिंता नहीं है कि bjp की सरकार आने के बाद यहाँ के मुख्यमंत्री को कोई दिक्कत आएगी।
अब एक बार बताएं, जब घोषणा पत्र की लोग तुलना कर रहे हैं तो आपके घोषणा पत्र में धान पर बोनस दिखता है और congress के घोषणा पत्र में कर्ज माफी एक बार फिर करने का ऐलान दिखता है। जब इतना सब कुछ कर रहे थे तो कर्ज माफी के संदर्भ में हाथ क्यों रोक लिया?
देखिए, कर्जा माफी के विषय को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने चिंता भी किया और ये कर्जा माफी यदि congress कर रही है, पाँच साल पहले फिर कर्जा माफी किया, पाँच साल हुआ नहीं है फिर किसानों के सर में उतना ही कर्जा।
जी।
हमने कहा कि किसानों को कर्ज से मुक्ति दिलाने का काम करें, इसलिए हमने बयालीस सौ करोड़ रुपया दो साल का बोनस जो बाकी था, हमने कहा किसानों को एक मुश्त पच्चीस दिसंबर को हम दे दें ताकि किसान कर्जदाता न रहे, उसके ऊपर कर्ज ना रहे। अब बयालीस सौ करोड़ का उपयोग करके वो अपने एग्रीकल्चर के और किसान के अपने सारी दिक्कतों को दूर कर ले। तो हमने दूसरा रास्ता चुना और वो बयालीस सौ करोड़ देने का निर्णय लिया।
जो आप अभी दावा कर रहे थे थोड़ी देर पहले बातचीत के दौरान कि यू टर्न हो गया है छत्तीसगढ़ में, तो ये यू टर्न के संदर्भ में माना जा रहा था कि आप एक योजना लेकर आए, मध्य प्रदेश में चल रही है लाडली बहना, शिवराज जी और भाजपा उसी के बूते अपने नैया पार लगाने की उम्मीद कर रही है। ठीक उसी तर्ज पर आपके घोषणा पत्र में दिखी महतारी वंदन योजना, हर विवाहित महिला को एक हजार रुपये महीना या बारह हजार रुपये सालाना। लगा कि ट्रंप कार्ड चल दिया आपने। पर भूपेश जी भी राजनीति के निपुण खिलाड़ी हैं, दिवाली वाले दिन ऐलान किए हैं, आप बारह हजार दे रहे हो, हम पंद्रह हजार देंगे गृह लक्ष्मी योजना के अंतर्गत। कितना घबरा गए आप इस घोषणा के आने के बाद?
घबराए हम नहीं है, भूपेश हमारे महतारी वंदन योजना से इतनी परेशानी और घबराहट उनके अंदर आ गई कि उसे रातों रात दूसरे दिन दिवाली में घबराहट में घोषणा करना पड़ा। मगर भूपेश को छत्तीसगढ़ की जनता और माताएं जानती हैं, ये वही भूपेश बघेल हैं जो आज मुख्यमंत्री हैं और 18 में इन्होंने घोषणा किया था, छत्तीसगढ़ की माता और बहनों से वादा किया था कि मात की बहनों को 500 रुपया मासिक यानी साल में 6000 रुपया हम देने का काम करेंगे। और ये आज 6000 के हिसाब से पाँच साल का तीस हजार रुपया एक एक बहनों का भूपेश बघेल के ऊपर कर्जा है, जो उसके घोष जन घोषणा पत्र के अठारहवें पेरा में उन्होंने लिख के दिया था। अब भूपेश बघेल भूल गए कि 500 रुपया तो दिया नहीं भाई ने, और वही भाई भूपेश बघेल फिर आके 500 के बदले में 1500 रुपया देने की बात कर रहे हैं। ये छत्तीसगढ़ की जनता और छत्तीसगढ़ के लोगों को डाइजेस्ट नहीं होने वाली है कि आपने पाँच साल पहले वादा तो किया और भूला दिया, फिर दोबारा वादा कर रहे हैं, तो तुम्हारे वादे का भरोसा कैसे करेंगे लोग? तुमने शराबबंदी का घोषणा किया, बड़े बड़े नारे लगाए, शराबबंदी करेंगे, घर घर पहुंचा के शराब दे रहे।
जी।
तुमने जन घोषणा पत्र में वादा किया दस लाख लोगों को बेरोजगारी भत्ता देंगे, दस लाख क्या पचास हजार लोगों को बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया। दो लाख कर्मचारियों को स्थायी किया जाएगा, संविदा कर्मचारी, दैनिक वेतन भोगी कर्मचारियों को दो साल का बोनस डॉक्टर रमन नहीं दिया है। भूपेश बघेल ने कहा नहीं डॉक्टर रमन नहीं दिया, मैं दूंगा। महिलाओं के लिए पेंशन पाँच सौ रुपया प्रति बहन बहनों को पाँच सौ रुपया सालाना मासिक देने की घोषणा की थी, वो नहीं हुआ। चार गैस के सिलेंडर फ्री, इतने वादे किए भूपेश ने।
जी।
अट्ठारह के वादे को पलटा के देखो तो फिर बाद में तेईस में नए वादे करो तो भूपेश के झूठे वादे के भ्रम में एक बार लोगों ने किया, काठ की हंडी है, एक बार चढ़ गई चढ़ गई, दोबारा चढ़ने का नाम नहीं लेना है। और छत्तीसगढ़ की जनता इस बार पूरे छत्तीसगढ़ में भूपेश के इन झूठे वादों को नकारने वाली।
जी। अच्छा, छत्तीसगढ़ की सियासत को जो लोग भी देखते हैं वो अजीत जोगी को बड़ा याद करते थे, भाजपा के लिए बड़े शुभंकर के रूप में देखे जाते थे। इस बार उनके बेटे अमित जोगी भी काफी सक्रिय दिख रहे हैं। अमित जोगी से भाजपा को कितनी मदद मिल रही है डॉक्टर साहब?
देखिए, अजीत जोगी और अजीत जोगी का राजनीतिक जो अप्रोच था और उनका एक व्यक्तित्व था, वो समाज के बहुत सारे वर्गों को प्रभावित करने वाला रहता था। और उनके साथ एक वोट बैंक अजीत जोगी जी के साथ हमेशा रहा है और उसका लाभ उनको हमेशा मिलता रहा है। अमित अभी राजनीति की दृष्टि से शुरुआत कर रहे हैं।
जी।
क्या अजीत जोगी के उस बैड वोट बैंक को अमित जोगी वोटों में परिवर्तित कर सकता है, ये परीक्षा की घड़ी इस बार आएगी और इस बार पता चलेगा कि कितने वोटों को अपने पक्ष में ला सकता है।
नहीं, लेकिन अमित जोगी या जोगी congress की मौजूदगी भाजपा को मैदान में परेशान कर रही है या मदद कर रही है?
नहीं, हमको परेशान नहीं कर रही है और जो भी वोटों का डिवीजन होगा उसका भारतीय जनता पार्टी को कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि फायदा होगा।
चलिए अब आखिरी बातचीत पर आते हैं डॉक्टर साहब, बताते हैं इस बार आपकी टिकट वितरण में बहुत चली, टिकट वितरण में तो चल गई, जिनको दिलाए उनके जीतने की क्या खबरें आ रही हैं?
नहीं, मेरी बिल्कुल नहीं चली और चलती भी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी में आप जो प्रश्न कर रहे हैं उसका सीधा जवाब ये होता है कि भारतीय जनता पार्टी सामूहिक नेतृत्व पे काम करती है, केंद्रीय नेतृत्व और चुनाव समिति इसका निर्णय लेता है। हम लोगों ने कुछ नाम को बैठकर सामूहिक रूप से अनुशंसा किया था, उस अनुशंसा को केंद्रीय चुनाव समिति जिसमें माननीय प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी और वरिष्ठ नेता रहते हैं, उनके पास जाता है और गुणदोष के आधार पर टिकट दिया जाता है। तो उन डॉक्टर रमन का आप यदि कहोगे कि पंद्रह साल में मुख्यमंत्री रहा या प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में भी रहा, तो मैं तो नब्बे के नब्बे आदमी को अपना आदमी मानता हूँ।
जी।
जो भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट हैं, कमल छाप का निशान है, वो सब मेरे अपने हैं, मेरे हैं, उनके लिए मैं काम कर रहा हूँ, उनके लिए मैं पूरी मेहनत कर रहा हूँ। इसलिए हमारा लक्ष्य किसी व्यक्ति को चुनकर जिताना नहीं है, बल्कि नब्बे में से नब्बे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं, वो मेरा प्रत्याशी है। कमल निशान यानी डॉक्टर रमन का निशान यानी मोदी जी का निशान, उसके लिए काम कर रहे हैं। तो हम सबके लिए समान रूप से काम कर रहे हैं और जिता के लाएंगे और सरकार बनाएंगे।
अच्छा, ये बताइए, आपने बताया कि हम पचास से ज़्यादा सीटें जीतने जा रहे हैं, उन पचास सीटों में ये अंबिकापुर, ये सक्ती, दुर्ग ग्रामीण और पाटन शामिल हैं या इनसे इतर पचास सीटें आ रही हैं?
देखिए, पाटन में भी स्थिति बदल गई है।
जी।
पाटन में जबरदस्त संघर्ष है और विजय बघेल ने बहुत मेहनत किया है और आ, ये भी छत्तीसगढ़ को देखने को मिल सकता है कि वर्तमान मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री के पद में रहते हुए भी चुनाव हार सकता है। ये पाटन उसका एग्जाम्पल भी बन सकता है।
जी। और अब क्या बात है, सिंहदेव जी, महंत जी, ताम्रध्वज साहू जी।
बन सकता है। सिंहदेव जी के इलेक्शन में और सिंहदेव के चुनाव में आ, वहाँ भी सिंहदेव अंबिकापुर से बाहर कदम रखने की स्थिति में नहीं है, काफ़ी ज़बरदस्त मुकाबला है और महंत जी भी फंसे हुए हैं।
जी। तो सबको आपने फंसा दिया है।
नहीं, कठोर मुकाबला है, आप वहाँ के जानकारी लीजिए और देखिए कि काफ़ी ज़बरदस्त लड़ाई है और भारतीय जनता पार्टी वहाँ पे मजबूती के साथ काम कर रही है।
अच्छा, ये बताइए डॉक्टर साहब, ये सब तो विधायक बनने के चक्कर में फंसे हुए हैं, आपका मामला मुख्यमंत्री के संदर्भ में कितना आसान है या आप भी फंसे फंसे से महसूस कर रहे हैं इस बार?
नहीं, मैं कोई महत्वाकांक्षा पाल के राजनीति में आया नहीं और कभी मैं सोचा भी नहीं कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा।
जी।
2003 में मुझे दिल्ली से वापस छत्तीसगढ़ आने का आदेश हुआ, प्रदेश अध्यक्ष बना के मुझे भेजा गया। प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में मैंने काम किया। बहुत सीनियर लोग थे, मगर विधायक दल ने मेरा नाम प्रस्तावित किया। 2003, 2008 और 13
जी।
इन तीनों चुनाव में कहीं भी डॉक्टर रमन को मुख्यमंत्री के नाते प्रोजेक्ट करके चुनाव नहीं लड़ा गया, विधायक दल में ही तय हुआ।
जी।
अभी आगे भी चुनाव में हम बैठ के तय करेंगे और विधायक दल में बातचीत होगी और उसी पे निर्णय होगा और केंद्रीय नेतृत्व तय करेगा। इसलिए डॉक्टर रमन कोई दावेदार नहीं है मुख्यमंत्री का, ना उस डायरेक्ट मुख्यमंत्री के दौड़ में कोई शामिल होने वाला व्यक्ति है। पार्टी का जो भी निर्णय होगा उसका क्रियान्वयन कराने की जवाबदारी मेरी रहेगी।
तो अब आखिरी सवाल, ये चुनाव किसके बीच में है? भारतीय जनता पार्टी भारतीय राष्ट्रीय congress के बीच में है या भूपेश बघेल और नरेंद्र मोदी के बीच में है? जिस तरीके से मोदी जी की गारंटी के रूप में संकल्प पत्र आ रहा है, नरेंद्र मोदी जी सीधे मुख्यमंत्री को निशाने पर ले रहे हैं और मुख्यमंत्री जी भी तसल्ली से प्रधानमंत्री जी को निशाने पर ले रहे हैं। आज ही मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट किया है ओबीसी के संदर्भ में कि मोदी जी ने मुख्यमंत्री बनने के बाद अपने आप को पिछड़े में शामिल कराया, वो कोई पिछड़े विछड़े थोड़ी है। और बोल रहे हैं कि आप अपमान कर रहे हो, मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा छत्तीसगढ़ी लोगों का। तो ये चुनाव क्या मोदी बनाम भूपेश बघेल में तब्दील हो गया और परिणाम इसी रूप में देखा जाएगा?
मैं मोदी जी राष्ट्रीय नेता हैं और पूरे हिंदुस्तान की राजनीति को प्रभावित करते हैं। छत्तीसगढ़ में वो चुनाव के अभियान में हम लोगों को मदद करने के लिए आते हैं और ये लड़ाई भारतीय जनता पार्टी और congress के बीच में है, जिसमें मोदी जी की महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं।
तो कुल मिलाकर हम अगर बातचीत के पे नतीजे पर पहुंचे तो डॉक्टर रमन सिंह तीन चार महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये कह रहे हैं कि जब से आचार संहिता लगी है छत्तीसगढ़ का वातावरण बदल गया है और बदल ऐसा गया है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। दूसरा महत्वपूर्ण पहलू उनका जो बातचीत के तहत निकल कर आया है वो ये है कि ये चुनाव सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी बनाम भारतीय राष्ट्रीय congress का है और जिसमें भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है। तीसरी महत्वपूर्ण बात उनका कहना यह है कि congress के तमाम दिग्गज इस समय कठिन मुकाबले में फंस गए हैं और उम्मीद तो वो यहां तक कर रहे हैं कि शायद छत्तीसगढ़ इस बार मुख्यमंत्री के पद पर बैठे हुए व्यक्ति को भी हारते हुए देख ले। तो काफी उम्मीदों के साथ डॉक्टर रमन सिंह पार्टी को लेकर हैं और जो डॉक्टर रमन सिंह के प्रति सद्भाव रखते हैं वो उनको लेकर बड़ी उम्मीदों के साथ हैं। पर उम्मीद है भूपेश बघेल जी की भी है। देखें किसकी उम्मीदें सिरे चढ़ती हैं, पता तीन दिसंबर को चलेगा। पर डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद और शुभकामनाएं इस चुनाव के संदर्भ में। इतनी व्यस्तता के बीच आपने समय निकाला और आप हमारे स्टूडियो पधारे, इसके लिए बहुत बहुत आभार।
Thank you, धन्यवाद।
दोस्तों आज की इस बातचीत में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, सादर प्रणाम।